ये फेस्बुक ये अपना डीपी तक नहीं लगाते इनको अपने बाप के सकल से नफरत है ये अपना बाप किसी और को मान चुके हैं ये लग बात है कि भोजपूरी के अब धुरंधर लोग भोजपूरी पे को डुबाने पे लगे हुए हैं और जीतोर मेहनत कर रहे हैं कि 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 भोजपूरी को डुबा दिया जा कि मैं नाम नहीं लेता किसी का और हमारे नाम ना लेते हुए भी बाते जिन पर सटिक बैठेंगे लोग अंदाजा लगा ही लेंगे कोई ऐसा नया लड़का आज नहीं है जिसका गाना जरा सक क्लिक होना सुरू हो तो यहां के इस्टार लोग नगा दें वो इस्टार जिनको ना पैसे की कमी है ना नाम की कमी है ना सोरत की कमी है चीज यह लोग सिर्फ इस लिए करते हैं कि मार्केट में कोई नया लड़का नहीं आना चाहिए दोस्तों नमश्कार बहुत स्वागत आपका हमारे चैनल लीड न्यूज में मैं हूँ आप सब कशुभम सिंग और आज हमारे बगल में बहुती स्पेशल परसन बैठे हुए हैं भोजपूरी से जुड़े और ये जाने जाते हैं क्योंकि इन में वो capability है हमारे साथ बैठे ह पहले आपके लीड न्यूज देखने वाले सभी सुरोता को मेरे तरफ से देर सारा सुबकामना भी नवर्स बीता है जी और खासकर जो हमारी भोजपूरी के लोग हैं उनको हमारी तरफ से दिल से एक संदेश की जो चीजें नहीं होनी चाहिएं जो होती आ रही है वो सब आप लोग बंद करें और अपनी भोजपूरी को आगे बढ़ाने का काम करें और जितने लोग भोजपूरी में आये हैं काम करने उनको काम करने दें जी, क्या बात है शुरुबात में ही कुंदन जी ने अपना अंदास दिखा दिया है बता दें कि कुंदन प्रीज जी इस्पेशली सैड सॉंग के लिए ही जाने जाते है इनका लिखा हुआ सैड सॉंग इनसान को दिल तक छू देता है इनसान के दिल तक इनका लिखा हुआ गाना टच कर जाता है सैड सौंग के लिए क्यों जाने जाते है क्या कभी जिन्दगी में आपके साथ कोई दुखत घटना बीती थी जैसे मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कोई भी ऐसा है जिसके साथ कोई न कोई घटना एसी न रही हो जो उसको बहुत चुहती हो तो मैं इस दुनिया से लगता हूँ नहीं कि वो घटना हमारे साथ नहीं बीतेगी वो सब के साथ बीतता है और खास कर जो लोग गाउं में रहते हैं उन पे जातिकत बंधन होता है केरियर का बंधन होता है तो लगभग हमारे 90% नोजवानों के साथ कोई न कोई घटना होती है तो मेरे साथ भी है और मुझे खुसी है इस बात की कि हमारे साथ वो घटना होई कि हम अपनी चीज़ों को आज लाखों लोगों तक पहुँचा सकते हैं और हमारे दर्द में लोग अपना दर्द ढूंडते हैं उन सभी इस रोताओं को कुंदन पृत का दिल से धन्यवाद जो लोग हमारी कीतों को सुनते हैं आप लोग सुनते रहिए अपना प्यारा सिर्वाद बनाए रहिए जी कुंदन जी मेरा सवाल आपसे ये रहेगा कि भोजपूरी की बात करें तो आपने बहुत लोगों को बहुत सुपरस्टार्स को गयाना लिखके दिया है रितेश पांडे जी है खेसाई लाली आदव जी है बड़े बड़े कलाकार हैं कैसा लगता है भोजपूरी बहुत अच् सबस्क्राइब लगारी स्थidd Insya है बहुत कर लिए जैपने बहुत जैसी लुघ्यूरी में चपोषपूरी का सबस्कूई मूम बहुत बना चुके हैं जी हमकोंporterी म Как बहुत बहाएनिव 2000 अरे हैं उनके लिए कहीं ने कहीं खत्रा पैदा हो रहा है जी बिल्गों सारा खत्रा उन ही के लिए है अभी आप देख लिए कि सहथ तक लोग गिरे पड़े हैं जो कि मैं नाम नहीं कं़ी है वाश्व कहा का मार्कयट ना चाहते है इंको थाइलेंड में थोड़ी सूनेंगे हम इतने भश्ष परीस रोता है सब लोग इनको जानते हैं और यही लोग नए लड़कों का गाना उठाके घाते हैं उससे भी बड़ी बात क्या है कि उनके लोग आके सीना चोड़ा करके उस चीज को सही भी साबित करने पे दस दिन लगातार तुले रहते हैं तो ऐसा आपके साथ हुआ है क्या कभी कुंदन जी कि आपने कोई गाना लिखा कोई मैटर बनाया और चोड़ी करके लोग गाके बड़े बन जाते हैं ऐसा क्या हुआ है देखे चोड़ी करके लोग बड़े नहीं बन सकते चोड़ी करके लोग छोटे होते हैं क्या बात है ठी यह काम यह लोग इसलिए नहीं करते कि उस गाने से इनको बहुत अर्निंग हो जाएगी यह चीज यह लोग सिर्फ इसलिए करते हैं कि मार्केट में कोई नया लड़का नहीं आना चाहिए बात सही है कही ना कही तक मतलब जी इनका जो अपीनियन है इन्होंने रखा और मैं भी इस बात से सहमत हूं इनकी सोच भी सही है बोचपूरी में बहुत सारे स्टार्स को आपने गाना लिख के दिया है सबसे मज़ा किसके साथ आता है काम कर के भाई मुझे गाना लिखरे में मज़य आता है और गाना रिकोडिंग करते व को प्थ हम चहरे पर नहीं देखते कि सामने कौन का रहा है में दें लिए उतने ही मैने समर सिंग रखते हैं जीतने खेसाई लाल यादों रखते हैं जीतने रितेस्पांडे की हो रही कि समवर सिंग की हो रही हमारे लिए हमारा गीत गाने वाला गायक गायक है चाहे वो आसमान में रहने वाला हो चाहे जमीन पे मुझे सब के साथ उतना ही मज़ा आता है काम की बात हुई बाकि पर्सनल संबंध हमारा किस से कैसा है वो ये इंटर्विव किसी तो है न अच्छा भोजपूरी की बात करें जो अभी अपने थोड़ी दिर पहले भी बात कहीं कि बड़े-बड़े स्टार्स जो है भोजपूरी को डुबाने में लगे हैं ऐसा आपने कहा क्यूंकि भोजपूरी बहुत ज़रा कॉंट्रवर्सी चल रही है तो यहां पर दो बड़े स हैसियत से भी मेरी हैसियत उतनी बड़ी नहीं है कि मैं इन दो बड़े नामों पर टिपणी करूं एक सुरोता के तोर पे हमसे पूछेंगे तो गलती दोनों लोगों कि थी ठीक है जी आज तक हमने सुनु निगम जी के और कुमार सानु के फैन के भी लड़ाई नहीं देख यहां 2,400-500 लोग 500 लोग 500 लोग 500 लोग 500 लोग 500 लोग इस फेस्टी चलाते है रात रद भर रॉच्टर जगके गाना लिखता है रात रद भर music director जगके music बनाता है वीडियो सूट करने वाला दिन दिन भर मेनत करता है एड़ीटर त्यार-चार घंटे में गाना एड़ीट क कंपनियां लाखो रुपया लगा के गाना रिलीज करती हैं लगता है इन फेस्बूकियों को है कि हम हम इंडस्टी चला रहे हैं और यह सारी जो गड़बडी है यह फेस्बूकिये करते हैं एक जो नॉर्मल सा बात अगर हो भी गया वो लोग बड़े लोग हैं उनकी आपस मे उठक बैठक होती होगी जगड़े होते होंगे एक लेबल है वहां पर बात खतम हो जाती फिर दोनों पक्ष के जो फेस्बूकिये हैं वो उस मुद्दे को बड़ा करते हैं क्यों दो चार दस फालोबर बढ़ जाएंगे ठीक है जी और इन फेस्बूकियों से हमारी बड़ तब बुद्दे को फेस्बूकिये है ऐसे अब एक चीज में बता देता हों डियो एक अनुन आनुवां सिक्टा होती है एक जैसे झो मेरे डादाजी की शकल रही प्छा उसे सकल के मेरे पिता जी हुए और मेरे जो पिता जी की सकल है वो शकल हमारी है हमारा जू तो मुझे जो सकल मिली है ना अपने खांदान से, मुझे इस पर गर्व है, मैं अपना डीपी लगाता हूँ, यह फेस्बुक की अपना डीपी तक नहीं लगाते हैं, इनको अपने बाप के सकल से नफरत है, यह अपना बाप किसी और को मान चुके हैं, वो लोग आपको समझा आते हैं कि अच्छा क्या है, बुरा क्या है, तब बुरा लगता है, जी, बहुत सही भी लगा इनकी बात, मैं भी सहम हो, तो अच्छा यह बताईए कुंदन जी, कि जैसा कि आपने थोड़ी दिर पहरे बोला, कि बॉलिवूड के लोग भी है, बॉलिवूड के सिंगर्स भ हुई है, जब से कुछ महारथी लोग जब से आये हैं, गोपाल राय जी थे, इतना अच्छा मार्केट था उनका, भरसर्मा जी थे, राजे साहम रसिया जी थे, बहुत सारे लोग थे, इनके टाइम पर तो नहीं हुआ, बहुत अच्छी पकड़ नहीं थी, उसमें तब यह सुरोता तो थे ना, जब यह लोग का मार्केट था, हमने तो कभी नहीं देखा ही लोगों के बीच गाली गलोच, यह कुछ लोग जब से आये हैं, यह लोग क्या समस्या क्या है ना, यह गद्दी को बपाउती समझ बैठे हैं, यह ट्रांसफर होगी, फसल कितनी भी होगी तो 6 महिने में कटेगी ना, कि 5 साल में कटेगी, तो यह ट्रांसफर होना है, और यह जिनकी गद्दी जाने वाली है, जिनकी जिनकी गद्दियां जाने वाली है, जाएंगी ही, 5 साल पर चुनाओ तो होता है ना, तो यह जिनकी जिनकी गद्दियां जाने वाली है, व एक और बात भोजपूरी में कॉंट्रवर्सी तो एक तरफ है एक तरफ हमारी भोजपूरी का लेवल भी बहुत ज्यादा बढ़ रहा है कि बॉलीवूड लेवल के गाने बन रहे हैं पवन जी हो या फिर खेसारी जी हो बड़े बड़े गाने प्रोजेक्ट्स ला रहे हैं ब भोजपूरी में वो लोग बड़े लोग आके काम नहीं करते या इतने जो काना उसको थोड़ा सा उल्टा करिए वो हिंदी वाले भोजपूरी में आके काम नहीं करते ये भोजपूरी वाले अपना कद बढ़ाने के लिए वहां जाते हैं उनको अच्छा खासा पैसा उफर कि इच्छा जाहिर की है ऐसा एक भी बयान हमने किसी का सुना नहीं है और यह लोग पबली के लिए काम नहीं कर रहे हैं यह लोग पबली के लिए काम नहीं कर रहे हैं यह लोग आपस में अपना कद बढ़ा दिखाने के लिए हम उनको दिखाएंगे कि हम आपसे बढ़े हैं वो हमको दिखाएंगे के हम आपसे बढ़ें इसलिए काम हो रहा है नहीं तो इसी आपको जो लोग बोल रहे हैं भोजपूरी काOW बढ़ा हुआ है भोट अच्छी बात है state भूशी की बात है भोजपूरी का लेबल बढ़ना भी चहिए जी भोजपूरी के जितने टोप म्यूजिक डायक्टर है आप उनके आप जाईए उनका इंटर्विव करिए और जितने आपको लगता है जो टोप के राइटर उनसे मिलिए उनसे ये भी पुछ लिए कि आपका पेमेंट कितना है भोजपूरी का लेबल तो बहुत बढ़ गया तो भोजपूरी का लेब करने के अंदाज से तो मुझे साफ पता चल गया कि इसमें कहीं न कहीं कमी है तो इतना कम पेमेंट भी मिलता है फिर भी आप भोजपूरी में काम करने क्यों ना बॉलिवुड सिंगरों को लिरिक्स लिख के दें गाने लिख के दें देखिए हमारी जो प्रिष्ट भूमी रही है ना मैं यूपी का रहने वाला हूँ ठीक है बड़ी मुश्किल से बनारस तक पहुंचा हूँ और इस भुजपूरी से उतनी ग्रोथ नहीं है कि इंसान जाके मुंबई में सेटल होके इस्ट्रगल कर सके फुटपाद पर सोके हिंदी वालों से तो मिलेंगे नहीं और मेरे बाप के पास उतना पैसा ही नहीं कि हम दें कि 2-4 लाख उर्प हो जाए हम जाए इस इस न बिघड़ा पढ़ा है तो इसमें गलती स्टारों की बिल्कुल भी नहीं है. जहां पे राइटर अगर सेलफी ले के गाना लिखने को तैयार है. स्टार के गारियों में गहूमके गाना लिखने के लिए तैयार है. उस में लगता है कि हम बड़े हो गए तो फिर वही स्टार किसी दूसरे राइटर को पैसा क्यों दे जो काम फिरी में हो रहा है हमारा उसके लिए पैसा क्यों ख़स करने जाए तो भोजपूरी इंडस्ट्री की कुछ रियालिटीज भी बताई यहां पे कुंदन पृत जी ने आपके फेवरेट कलाकार आटिस्ट जैसे क्या है हम जहां बैठे है ना समस्य यह भी है कि अभी नहीं बता सकते हैं कि इनको पसंद करते हैं धाई एजर गालियां बढ़ जाएंगी आपके कमेंट में ठीक है तो इनको पसंद करते हैं वो हमारे भीतर ही रहने दीजिए ठी आदर्स को मानते हैं किसकी रहा है ऑदर्स मानते थे तो फिर केसी को अधरस नहीं मानते हैं पृषक सबको दशन пойд किसह बीप घर परिवार से कितना सपोर्ट मिलता है अपको कुन्दस इस्टेबली सोजने के बार जितना सब स्वा को मिलता है उतना जमको मिल रहा है इंस जितनी समस्याय सबको होती हम को वह भी हग आगे का झो कीष़ कुछ लोग बने के खुसका हैं कुछ 맞ल से चलता हूंther नहीं किसी गाड़ी मखुमने का पrab те अबरख इंडस्टी से मैं नभाद पर सेंट साइड्प भी जाता है कि कुंदन कुंदन प्रीत आप जैसे बाकी लोग फ्री में लिख देते हैं इंडस्टी का इतना बुरा हाल हुआ पड़ा है ना कि आप मजदूरी करके यह बोल देंगे ना कि हमको मजदूरी चाहिए तो सामने वाले इस्टार को बुरा लग जाएगा कि लगता है इ इनमें एटिट आगे रहे तो इस अस्तर तक घुलामी हाँ भी है इंडस्टी में इस अस्तर तक कि आज के टाइम में राइटर में उचे डैक्टा दस भीस गाना करके हक से फोन नहीं कर सकता कि भीस गाना हो गया इतना पैसा हमारा इस हिसाब से भेज दीजिए नहीं बोल स आपसे परश्ण मेरा यह है कि जैसे कि आपने बोला कि मुझे 90% लोग साइड भी हटा चुके हैं तो आगे की लड़ाई लड़नी है तो एक बात बात यह मुझे नहीं लगता ना सबसे बड़ी बात क्या है कि मुझे नहीं लगता कि हमारा केरियर कुछ चंद लोगों की वज़े से चलता है मुझे इस बात पर गर्व है कि मैं उत्तर प्रदेश में पैदा हुआ जी मैं एक किसान का बेटा हूँ और किसान की जो सबसे बड़ी प्रोपर्टी होती है वो होता है उसका स्वाभिमान और किसान को पता होता है कि उसको फसल कर हृप देखें वासरी पनाएंगे हमको हमको हमकिसान है ना भाई जी अब बहुत सबस्टा सबस्कत लोग कर देखें है यह सारे लोग फष्ट लेह और इन पर मैने इन लोगों इन्डस्टी के लिए मैंने कुछ लिखा है अच्छा हैं कि अजान कर दिया है कि जो समर्पित उनको अंजान कर दिया जो समर्पित है उनको अंजान कर दिया और सब कुछ बदल के रख दिया वस एक सोच ने फ़सलों को लगता है किसान पर हसान कर दिया ये समस्या है यहां की और हमारे कुछ राइटर लोग हैं, कुछ टेकनिशियन हैं उनके लिए कि जो चिल्ला करके बोल रहे हम हस्ती हैं दरबारों में खुद को हस्ती बताने वाले भाईयों के लिए बुरा लगे तो माफ्री चाहता हूँ लेकिन यह सच है कि वो चिल्ला करके बोल रहे हम हस्ती हैं दरबारों में देखे हमने सर जुके हुए थे उनके ही दरबारों में और बेगैरत बनके उपर तो तुम चड़ जाओगे सीड़ी से कभी सोचा है क्या बतलाओगे आने वाली पिड़ी से ह Resourcesária तो इंडस्टी में रहेंगे चाहे नहीं रहेंगे जुकेंगे हैं किया राए हैजय है और मेरे जुकने का मेरे ना जुकने का यह हैंतना मतलब नहीं कि हम सब कर में सम्मान करते हैं है जे अपर लोगो और सुना जैसा क्या आपने बताया कि ना सही से पेमेंट है और ना लोग इतना वैल्यू देते हैं तो लेखकी ही क्यूं चुना आपने गाईकी भी चुन सकते थे अभी नहीं भी कर सकते थे यह बिजनस नहीं है भाई मेरे इस लाइन में आना बिजनस सोच के इस लाइन में कोई नहीं आता कि गायकी में बड़ा पैसा चलो यही बिजनस करते हैं राइटरी में पैसा यही बिजनस करते हैं कलाकार जो होता है जैसे God gifted होता है हम चाह के भी अपने लड़के को राइटर नहीं बना सकते अगर राइटरींग में बहुत पैसा भी होता माली जो अथा पैसा होता राइटरींग में तो भी हम अपने लड़के को राइटर नहीं बना सकते थे राइटर हमारा लड़का तभी बन पाता जब वो चाह दे हमको उन्होंने चाहा है कि हम लिखेंगे तो हमने लिखा है यह सच चाहिए यह बिजनस होता बिजनस सोच के थोड़ी आयते कि गाना लिखेंगे कमाएंगे नहीं शौक था अच्छा मैं आपसे कहना चाहूँगा कि प्लीज बहुत सार लोग भी आपको देख रहे होंगे इस वक्त तो उनके लिए क्या कहना चाहेंगे जितने लोग देख रहे हैं उनके लिए यही संदेश से हमारा कि आप लोग सब को सुनिए और कोई जरूरी नहीं कि आप लोग सब को सुनिए आप लोग जिसको पसंद करते हैं उनको सुनिए समझे लेकिन जिसको नहीं पसंद करते हैं उसको गाली मत दीजिए कोई भी इस्टार एक दो लोगों के चाहने से नहीं बना है किसी भी इस्टार को लाखों लोगों ने चाहा है तो वो इस्टार बना है आप उसको नहीं पसंद करते तो आप उसको गाली दे के उन लाखों चाहने वालों का आप मान मत करिये जो लाख हो लोग उनको चाहते हैं आप किसको पसंद करते हैं वो आपका हक है जाकिन आप किसी पर दबाव नहीं बना सकते कि तुम भी उन्हें पसंद करो जी बहुत खोब और अब इस इंटर्वियू को भी आपे खतम करेंगे और खतम करने से पहले कुंदन प्रीज जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इतना कीमती समय दिया हमारे लिए तहर दिल से धन्यवाद और प्लीज इस वीडियो को बहुत ज़्यादा शेर करिए क्योंकि इसमें जो भी बाते हुई बहुत अच्छी लगी और सही मुद्दों से जुड़ी बाते थी तो आज के लिए इतना ही सबको नमस्कार धन्यवाद